हेलो फ्यूर्स अंबोक्सिंग इडिया में आप सब कास स्वागत है और में हुए मेरा राज मरे पास मुझे डिवाइस यह है रियल्मी c67 स्मार्टफॉन ज्या दूस्तों 6 जी मेरे हैं 1208GB रॉम वेरियंट के साथ में मेरे पास यह स्मार्टफॉन है और डार्क पर्पल कलर म में यह डिवाइस बार्केट में अवालबल है और डिवाइस में दो अलग अलग वरियेट है जिक से बीवाइस के बारे में काफी कुछ जैसे कि वाइप जी सिक्सेर प्रोसेशर 33 वाट फासे सपॉर्ट 5000 बिलिया बैटरी 6.72 इंचस का अल्टरा स्मूथ रिस्प्लें 50 में सब्सक्राइब और यहां पर दिखा गया है यहां पर दिखाए दियता है में के अंदर यहां पर दिखाए दियता है इसी के अंदर यहां पर एक्ठेस परेंट के इसको बर दोकुमेंटेशन सिम इजेक्टर दिया गया है और धार्क पर्फुल कलर में रियल्मी C67 बड़िया कलर के साथ यह स्मार्फोन ने दिखाऊंगा बाकी कॉंटेंट देखा जाए तो यहां पर एक ठाइप A to टाइप C इसी के अबल नजर आता है और इसी के अबल के लावा इसी बॉक्स के अंदर यहां पर एक अडॉप्टर भी दिया गया है 33 वाट्स सुपर बुक चाड़जर यह सुभी बॉक्स कॉंटेंट था और यह स्मार्फोन रियल्मी C67 कुछ इस तरीके से लुक्स एंड डिजाइन साथ हमें समार्फोन देखने को मिल जाता है स्मार्फोन के बैग बोडी की तरफ देखा जाए जिसमें डुयल एर कामरा सट आप दिया गया है और केमरा पार्ट देखें किस तरीके से डिजाइन क्या गया है अच्छा है खराब नहीं लेकिन मुझे खास करके यह जो केमरा म स्केर्स लाइब टेखने लगता और यहां पर देखने में भी लोक्स बहुत ही जहादा लगता है बैक बोडी की तरफ अब स्मार्फुन उपर की तरफ देखा जाए नौस के साथ में डिवाइस की सब्सक्राइब में हमें सिम्ड रह दिया गया है डिवाइस की वेट के ऊपर बात कुरूं तो इसी स्मार्फून की वेट रखा गया है 190 ग्राम और तिकने से 7.9 mm बॉक्स ये डिजाइन के साथ ये स्मार्फून अब चलिए डिवाइस को अन कर लेते हैं और बात ही करते हैं इसी स्मार्फून की डिस्प्ले के बारे में वैसे में Realme C67 स्मार्फून की फास्ट लोग फास्ट इंप्रेशन आपों के असल लगा नीचे कॉमेंट सेक्शन पर जरू हता है Realme UI दिखा रहा है डिवाइस को हमने सट अप कर दिया और डिस्प्ले कुछ इस तरीके से नजर आ रहा है पंच्छोल केमरे के साथ में खोब सुरत कलरफूल डिस्प्ले यहाँ पर देख सकते हो HD प्लस नहीं है इस वार फुल HD प्लस रिजुलेशन के साथ में एक डिस्प्ले प्रवाइट कर दिया गया है IPS SSD है 120 हर्ज रिफ्रेश रेट के साथ में इसी स्मार्फोन में डिस्प्ले है स्मूद एक्स्प्रियंस में रहा है 6.72 इंचेस का पंच्छोल केमरे के साथ में डिस्प्ले दिया गया है और 1080-2400 का पिक्सल से 392 पीपे रखा गया है डिवाइज में 600 जीब रेम है साथ में यहां पर 33 वाट फासन सपोर्ट भी दिया गया है यानि तेजी तरीके से आप अपने डिवाइज को चार्ज कर पाओगे और डिवाइज के रियर केमरे के साथ भी काफी सारा में ने फोटोस क्लिक क्या है और मुझे तो यहाँ पर जो रिजल्ट है आउट पुट है वो काफी एच्छा लगा प्राइस रेंज के इसाब से एक बढ़िया केमरा वाला स्मार्टफोन है रियल्मी C67 और चलिए दूस्तों फिलाल बात के लेते हैं इसे रियल्मी C67 स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में यह जो डिवाइस है यह दो अलग अलग वेरियन में आता है 4GB 128GB वेरियन जिसका प्राइस है आपको 6GB 128GB वेरियन मिलता है और डिवाइस के 4GB 128GB वेरियन है वो 14,000 में मिलता है तो अवर ओल देखा जाए बढ़िया डिवाइस है काफी एच्छा खासा फीचर्स के साथ में यह स्मार्टफोन है मुझे खास करके डिजाइन तोड़ा सा अच्छा नहीं लगा बाकी फॉन तो काफी बढ़िया है डिवाइस के डिस्प्ले हो प्रिसेसर हो डिवाइस की बेटरी यह फिर बात करें डिवाइस की कैमरा काफी है तक एक बड़िया डिवाइस यह 15,000 में अगर एक 5G बड़िया डिवाइस देना चाते हो 15,000 के आसपास तो आप रियल में C67 की तरफ जा सकते हो तो यह दा दूस्तों रियल में C67 स्मार्टफोन के अड़ बॉक्सिंग और इसी स्मार्टफोन के ओनेस्ट रिव्यू उम्मीद है आप सबको यह वीडियो जरू पसंद आए होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडि को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए अरपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रू शेयर कीजिएगा तो आज की वीडियो को बिस्तना है गाइस बाइबाई ठेक क्या और एंचाहिंद